फ्रेंड्स, अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं तो ये टूल्स आपके पास होना चाहिए। मैं आपको इसको बनाकर बताऊंगा, वो भी 10 से 12 रुपए में। ये ऑलरेडी बना बनाया मार्केट से आता है, लेकिन मैं आपको 10-12 रुपए में पेन से और एक सिर्फ वायर से ये बनाकर आपको बताऊंगा। और आगे आपने वीडियो में देख भी लिया होगा किस तरीके से मतलब वर्क कर रहा है। और आप चाहे इसमें कितना भी लंबा वायर लगा सकते हैं और कहीं भी किसी भी चीज़ में continuity check कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। मात्र 10 से 12 रुपये में आप इसको बना लेंगे, इससे ज़्यादा खर्चा इसमें नहीं आएगा। बहुत ही सिंपल है, वीडियो छोटा सा है, पूरा देखें, काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। चैनल पर अगर आप पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखें, हम इस पेन की मदद से Tester बनाएंगे, continuity जो चेक करता है। और इसके लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिएगा, ये पेन के ही आइटम है और आप चाहे कोई भी पेन ले सकते हैं, लेकिन क्लियर हो पेन जो जिसमें आर पार दिखे। दो कील लेनी है और ये दो सेल लेने हैं जो छोटी घड़ी में आते हैं, हमारे हाथ की जो घड़ी होती है उसमें आते हैं। एक ये इंडिकेटर लेना है आपको। ये Electronics की दुकान पे इजीली आपको मिल जाएंगे, लगभग 8 से 10 रुपये का सामान होगा ये ज़्यादा से ज़्यादा बस। और इसके अलावा एक वायर का टुकड़ा लेना है आपको, वो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, कितना भी लंबा वो वायर का टुकड़ा हो सकता है। यहाँ पर आप ये देखें, ये सामान लेना है पेन का ही, सिर्फ जो ख़राब बेकार पेन पड़े होते हैं उनसे हम इसको बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देखें किस तरीके से हम इसको बनाएंगे। तो ये पेन का जो ढक्कन है इसमें आपको सुराख कर लेना है कील के जितना, चाहे कील को गर्म करके कर सकते हैं या फिर किसी और भी चीज़ से कर सकते हैं। इस तरीके से कील को इसमें डाल देना है आपको, इस तरीके से डालकर इस तरीके से प्रेस कर दें। और इसको टाइट करने के लिए आप इस पर ग्लू वगैरह लगा सकते हैं। फ़िलहाल मैंने ग्लू इसमें नहीं लगाया है क्योंकि मैं आपको जस्ट इसको बना कर बता रहा हूँ। खाली रिफिल के दो टुकड़े काटने हैं आपको छोटे छोटे इस तरीके से, और इंडिकेटर की दोनों पिनों में आपको ये डाल देने हैं। छोटे छोटे टुकड़े काटें, ज़्यादा बड़ा ना काटें। और जितना बड़ा हमारा पेन है उसके हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। पेन का साइज़ आपको इतना लेना है जिसमें ये सेल सीधे आ जाए, मतलब लूज ना रहें, ना ज़्यादा टाइट रहें। तो यहाँ पर आप देखें इस तरीके से हमको इसमें डालना, दोनों तरफ हम छोटे छोटे टुकड़े डाल लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, छोटा सा टुकड़ा काटना है आपको। अगर आपको लगता है कि इसमें सेल नहीं आ पाएंगे तो और, और भी छोटा इनको कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखें इस तरीके से दोनों पिन में डाल लेना है और इन पिनों को इस तरीके से मोड़ देना है, इस तरीके से डाल देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें सेल डालना है। सेल का प्लस माइनस आपको ध्यान रखना है। उससे पहले आप दूसरी पिन तैयार करेंगे। तो यहाँ पर दूसरी पिन तैयार करने के लिए हम यहाँ पर दूसरे पेन का इस्तेमाल कर रहे हैं। स्केल है जो कलरफुल जो स्केल आते हैं वो, इसमें दूसरी पिन इस तरीके से कर कर इसमें कील डालनी है इस तरीके से, और इसमें वायर को हमको बांध देना है इस तरीके से, वायर को बांध देना है इस तरीके से डालकर इसको प्रेस कर दें किसी भी चीज़।
और इसको लगाने के बाद इसका जो ढक्कन है इसको हम पैक कर देंगे। एक साइड का जो हमारा Tester है वो तैयार हो चुका है। दूसरी साइड हमें क्या करना है, यहाँ पर आप देखें सेल हमने इसमें डाल लिए हैं और सेल को थोड़ा सा टाइट करने के लिए मैंने इस पर कागज़ लगाया है, लेकिन आप इसमें ग्लू का यूज करेंगे। हम यहाँ पर देखें इसको थोड़ा आगे प्रेस करके और इस पर ग्लू लगा दें। स्टैंड ग्लू भी लगा सकते हैं या फिर जो ग्लू गन आता है वो भी यूज कर सकते हैं। इस तरीके से हमारा Tester बनकर तैयार हो जाएगा। आप यहाँ देखें अब ये खुला पड़ा है पीछे से, मैंने टाइट फिक्स इसको नहीं किया है। और बाद में हम इसमें ग्लू लगाकर या फिर आ, कोई भी चिपकाने वाली चीज़ ऐसी लगाकर टाइट इसको फ्री कर सकते हैं और इस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी चीज़ में continuity इसको चेक कर सकते हैं और इसका वायर चाहे जितना आप बढ़ा सकते हैं। यहाँ देखें इसमें यही सामान लगा है और आप इस तरीके से continuity tester बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको ये टूल बनाकर बताया, इससे आप किसी भी चीज़ की continuity check कर सकते हैं। जहाँ पर लाइट नहीं हो तो आप इजीली इसमें उसकी continuity check करके उसको पता कर सकते हैं कहाँ पर क्या फॉल्ट है। तो दोस्तों उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।